नमस्कार बच्चों, अब हम आज क्लास टेंथ का वर्कशीट नंबर 71 करने जा रहे हैं। इस 71 में अब हम एक तरह से वर्कशीट जो है ये लास्ट एक्सरसाइज है और ये आपके लिए बहुत बहुत इम्पोर्टेंट चैप्टर है। ये तीन से चार नंबर आपको दिलाता है, इसीलिए इसको लास्ट में एक तरह से दिया गया, मेरा मेरे हिसाब से इसलिए लास्ट में दिया गया है। ये लास्ट में आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये आपको ज़्यादा दिनों तक पेपर के समय में ज़्यादा दिनों तक याद रहेगा। तो इसको अच्छी तरह से पढ़ने का प्रयास कीजिए और ये आपको बढ़िया से तैयार करना है, जो आपको तीन से चार नंबर ये पेपर में दिलाएगा और तीन से चार नंबर बहुत मायने रखता है। तो हम आज देखते हैं इसके तहत जो construction chapter chapter number book में चैप्टर नंबर ग्यारह है ये, जिसको कहते हैं रचनाएँ। तो रचनाएँ करने के लिए ये दिया हुआ है, किसी रेखाखंड को एम अनुपात एन में विभाजित करता है तो हम क्या करते हैं। अब ये देखिए यहाँ पे तो समझाया गया है, आप समझने का प्रयास करें। ये दिया हुआ जैसे ए बी बराबर में आठ सेंटीमीटर और इसको तीन अनुपात दो में विभाजित करना है, तो ये समझाया गया है, उसको भी देखिए। लेकिन उतना आपको ध्यान देना नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ जो कि आप इजली कैसे बनाएं। अब इसके लिए मैं एक काम करता हूँ, आपको ये दिखाता हूँ। जैसे ये दिया हुआ आठ सेंटीमीटर भुजा है, उसको तीन अनुपात दो में विभाजित करना है। तो सबसे पहले आठ सेंटीमीटर की एक भुजा ले लेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसके नीचे दिया एक न्यून कोण बनाते हुए, न्यून कोण यानी नब्बे डिग्री से कम बनाते, यहाँ पे ये ए ले लिए और ये बी है दिया हुआ, ए बी है, ए बी मान लीजिए आठ सेंटीमीटर है, तो ठीक है। अब ये न्यून कोण बनाते हुए एक कोण, एक लाइन खींचते हैं, ये लाइन खींच लिए। अब खींचने के बाद हम क्या करेंगे, कंपास से समान दूरी पे, अब ये देखिए यहाँ पे एक बार देखिए कितना अनुपात में इसको कई रूपों में दिया जाता है। ये देखिए तीन अनुपात दो है, तो टोटल कितना हुआ, ये तीन इधर है और दो इधर है, तो कुल कितने हिस्से हो गए, पांच हिस्से। इसको ऐसे भी दे सकता है, तीन बटे पाँच भी दे सकता है, या तीन बट्टे पाँच भी दे सकता है, तीन अनुपात दो भी है। तो आपको इस तरह से ध्यान रखना है, ये एक ही चीज़ है, एक ही चीज़ के तीन बट्टे पाँच, यानी तीन हिस्सा इधर है और दो हिस्सा इधर है, तो यही चीज़ ये है। तो ये कहता है तीन बट्टे पाँच है, तो आप नीचे देखिए कितना है, ये पाँच है, तो उसको हम जो नीचे जो न्यूनकोण बनाए हुए हैं उसको न्यूनकोण बनाते हुए इसको पाँच बराबर बराबर टुकड़ों में काटना है। अब यहाँ पे हम चाप रख करके एक चाप खोल लेंगे और यहाँ हम पाँच बराबर बराबर टुकड़े पे इसको काटेंगे, एक दो तीन चार और पाँच। तो ये हो गया ए वन, ए टू, या एक्स भी डाल सकते हैं। ए एक्स हमने लिया है तो ये हम इधर से एक्स भी डाल सकते हैं। ए एक्स हम न्यूनकोण बनाते हुए खींचे हैं, तो ये X one, X two, X three, X four और एक्स फाइव ये है। अब क्या करना है, अब देखिए ये जो ऊपर में कितना दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है, यहाँ पे एक साइड में तीन दिया हुआ है, तो तीन सेंटी, तीन हिस्सा एक इधर रखना है, तो तीसरा हिस्सा जहाँ पे आएगा, यहाँ पे देखिए तीसरा हिस्सा है, तीसरे हिस्से को या तीन बट्टे, ये देखिए ये पाँच है, टोटल कितना हो गया तीन अनुपात पाँच, तो पाँचवें हिस्से को लास्ट वाले को इससे मिलाइए, लास्ट वाले को इससे मिलाएंगे हम। अब कंपास रख करके यहाँ पे ये देखेंगे, इसका माप निकालेंगे, जितने डिग्री का कोण बना, जितने का कोण बनेगा ये कोण हम माप लेंगे। फिर जिस जितना कंपास का हमने मुंह खोला जिससे इसको मापा है उसी माप से अब ऊपर में तीसरा कह रहा था तीन अनुपात दो था, तो तीसरे पे फिर जितने का चाप यहाँ पे खोले उसी चाप से यहाँ पे कंपास का पॉइंट रख करके जो पॉइंटेड वाला हिस्सा है वहाँ यहाँ पे रख करके एंगल बनाएंगे। और फिर इस इसकी मोटाई जितनी है, यानी यहाँ पे सुई वाला नोक वाला हिस्सा रखेंगे, यहाँ पे नोक वाला हिस्सा जो ग्रीन कलर से मैं दिखा रहा हूँ, ग्रीन वाला कलर पे नोक वाला हिस्सा और पेंसिल वाला हिस्सा यहाँ पे रखेंगे। तो इसी तरह यहाँ इसकी भी चौड़ाई नाप लेंगे, मान लीजिए ये गया। अब इसको मिलाते हुए हम फिर स्ट्रेट लाइन खींच देंगे, स्ट्रेट लाइन खींच देंगे, जो जिसको ये जिसको ये ऐसे करके ऐसे करके ये आ, मिल ये बना। इस तरह से जो बनेगा ये हो गया हमारा। यहाँ पे डाल दिए डी या सी जो डाल डालना है, जो पॉइंट देना है ये सी यहाँ पे सी डाल दिए, हो गया आपका, ये बन गया। यही चीज़ ये है। और इसका दूसरा वैकल्पिक विधि ये भी है जो अगला दिखाया गया है, ये देखिए इसमें दिया हुआ है क्या कर रहे हैं, जब तीन अनुपात दो है, तीन अनुपात दो तो हम क्या करेंगे, यही चीज़ को दूसरे तरीके से जब बनाया गया है तो देखिए यहाँ पे भी हम बनाने की कोशिश करते हैं। आठ सेंटीमीटर की एक हम आ, लाइन खींच लिए। अब न्यून कोण बनाते हुए इधर से न्यून कोण बनाते हुए एक हमने यहाँ पे खींचा लाइन और एक न्यून कोण बनाते हुए हमने यहाँ पे खींचा लाइन, ठीक है। अब इसको हमने जो कंपास लेना था, कंपास से बराबर बराबर इधर से तीन, एक, दो, तीन और ऊपर तीन अनुपात दो है ना, तो नीचे वाले का तीन, ये ए एक्स मान लेते हैं, ए ए है एक्स है, तो एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री। इधर हो जाएगा वाई मान लेते हैं, वाई वन और वाई टू। अब ये बी लिए थे, इसको इससे मिला दिए, इसको इससे मिला दिए। मिलाने के बाद जो ये लाइन बना ये हो गया आपका तीन अनुपात दो। यहाँ पे पॉइंट पॉइंट का नाम दे दिया सी, ये वाला पॉइंट सी हो गया। बस यही चीज़ है, इसी को यहाँ पे समझाया हुआ है, ठीक है बच्चों। तो ये आज का वर्कशीट है जो फिर आपको जो करने के लिए दिया गया है उस पे आते हैं हम, उस पे बात करते हैं जो आज का वर्कशीट में आपको करने के लिए दिया है। तो ये हम सात सेंटीमीटर, सात पॉइंट छः सेंटीमीटर की एक भुजा खींच लेंगे। ये हमने खींचा है जिसका नाम दिया हुआ है ए और इधर बी। अब आपको बताया तीन अनुपात दो में है, तो या तो आप वैकल्पिक विधि दूसरी विधि अपनाएँ या पहली विधि अपनाएँ। तो तीन अनुपात दो है तो या तो दो ऊपर से करें और तीन नीचे से कर, नीचे वाले लाइन पर तीन करें और ऊपर वाले पर दो करें, या तो ये कर सकते हैं, या फिर इसका जो टोटल होता है, टोटल है तीन और तीन अनुपात दो है तो तीन और प्लस दो को जोड़ देते हैं तो पाँच। तो ये पाँच यहाँ पे हम न्यून कोण बनाते हुए एक एक लाइन खींचेंगे। यहाँ से न्यून कोण बनाते हुए लाइन खींचा और इसके पाँच बराबर बराबर हिस्सों में हमने कर दिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब पाँच नीचे पाँच आ, आता है तो पाँचवें हिस्से को हम इस लास्ट वाले से इससे मिलाते हैं, ठीक है। और हम कंपास लेकर के, कंपास का थोड़ा सा मुंह खोल करके यहाँ पे हम पेंसिल वाला हिस्सा हम रेड कलर से लिखने का कोशिश करते हैं। यहाँ पे पेंसिल का हिस्सा हम नोक वाला हिस्सा यहाँ पे रखते हैं और यहाँ पे इस पे और फिर चाप को खोलते हैं। ये मान लीजिए चाप आया। अब हमने एक नाम बोला था ये एक्स, इधर हमने ये एक्स दिया था तो ये A X one, X two, X three और एक्स फोर और एक्स फाइव हो गया। तो ये वाला, अब ये एक्स थ्री का काम है, ये ऊपर वाला तीसरा हिस्सा है, तो एक्स थ्री पे भी उसी चाप से यहाँ पे आप नोक वाला हिस्सा रख करके फिर चाप लगाएंगे उसी चाप से। चाप को ज़्यादा वो नहीं करना है, अब ज़्यादा छोटा बड़ा मत करना है। अब हम इसमें इस कलर से इस यहाँ पे पेन सुई का नोक वाला हिस्सा और इधर पेंसिल वाला हिस्सा इधर रख करके इसकी चौड़ाई मापेंगे, सेम यहाँ भी करेंगे। अब इसकी इसको हम मिलाने की कोशिश करेंगे, ये ऐसे करके मिलेगा। तो ये आपका जो जहाँ पे मिल रहा है ये हो गया आपका सी, तो हो गया ये ए सी जो है ये तीन और ये दो हिस्से में बांट रहा है, ठीक है। अब आते हैं आज का लास्ट सवाल जो दिया हुआ है उस पे आते हैं। ये भी ऐसे ही है, इसको थोड़ा सा पहले एक बार करने का प्रयास करते हैं। ए सी is equal to दिया हुआ एक बट्टे तीन बी सी सी बी। तो हम सबसे पहले एक बट इसको ए सी और ये सी बी को इधर ले आते हैं, तो सी बी is equal to एक बट्टे तीन, यानी इसको फिर से लिखते हैं A C is to C B is equal to एक अनुपात तीन। ये इसको कई रूपों में देखिए वही चीज़ है, एक अनुपात तीन में आया, यहाँ पे थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन हो रहा था, तो अब इसको दूर करते हुए अब क्या आ गया एक अनुपात तीन। तो अब एक अनुपात तीन को हम यदि हम बनाते हैं, इधर हम लेते हैं आठ सेंटीमीटर की एक भुजा लेते हैं तो ये हमने आठ सेंटीमीटर ले लिया। इसका नाम दिया हुआ है ए बी, ए और बी। अब कह रहा है एक अनुपात तीन पे करने के लिए, तो हम हमेशा की तरह इधर हम क्या करेंगे, यहाँ से हम न्यून न्यून कोण बनाते हुए एक लाइन खींचेंगे जो जिसके फिर एक अनुपात तीन था, एक अनुपात तीन तो टोटल कितना हो जाएगा, एक अनुपात तीन है तो ये टोटल कितना हो जाएगा, ए, एक और तीन एक चार, एक बटे चार, तो यहाँ पे चार बराबर बराबर हिस्सों में एक दो तीन और चार। चौथे को यहाँ पे ये एक्स नाम दिए तो ए एक्स वन, कुछ और भी दे सकते हैं, हम हर बार एक्स ही ले रहे हैं, एक्स थ्री और एक्स फोर यहाँ पर दे सकते हैं। अब लास्ट वाले को जो हमारा लास्ट आया था उसको लास्ट से इससे मिलाएंगे, ठीक है। तो इससे हमने मिला दिया। अब हम पेंसिल को उससे कंपास पे लग रख करके यहाँ पे नोक वाला हिस्सा रख करके और ये आर्क लगाएंगे, और हमें फिर चाहिए एक पे, तो यहाँ पे भी वही आर्क लगाएंगे। अब ये जहाँ पे काटेगा इसकी चौड़ाई माप लेंगे, जहाँ पे ये काटेगा उसको हम यहाँ पे काट करके फिर ये हो जाएगा, इसको सी डाल दिए तो एक अनुपात तीन हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से बना करके आप जल्दी से जल्दी भेजिए। अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। धन्यवाद।